Hello viewers, welcome to my channel Anwesha Creation. दोस्तों आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एक CSC id की मदद से कैसे 100 बुकिंग कर पाएंगे आप लोग। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप अगर मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपने सही सुना है, एक CSC id के मदद से कैसे 100 बुकिंग कर पाएंगे, आइए देखते हैं। तो मैंने एक CSC id open कर ली है। ओपन करने के बाद आइए चलिए मैं आप लोगों को देख सकता हूँ प्रोफाइल सेक्शन में जाकर ऑपरेटर बोल के एक ऑप्शन में लेकर चला जाता हूँ। ओके, यहाँ पर देख रहे हो 3 ऑपरेटर ऐड है। ये एक एक CSC id जैसे काम करते हैं, ऑपरेटर आईडी भी ऐसे ही काम करता है। यानी कि एक आईडी से आप मान लीजिए जो आप आईडी मैंने अभी लॉगिन करके रखा हूँ ये प्राइमरी आईडी है, इसके साथ add on three add on add है। जो प्राइमरी आईडी से जो काम होता है ये तीनों आईडी से ही सेम काम होगा, ठीक है। यानी कि जो गैस बुकिंग है आप एक आईडी से 20 गैस बुकिंग कर पाएंगे, तो यहाँ पर 3 और ऑपरेटर ऐड है, मतलब 3 से आपको ट्वेंटी करके 60 प्लस प्राइमरी का 20, 80 बुकिंग आप कर पाएंगे। और एक ऑपरेटर आईडी अगर ऐड कर देंगे इसमें तो 4 ऑपरेटर आईडी हो जाएगा, इससे 80 बुकिंग हो जाएगा और प्राइमरी आईडी से 20 यानी कि 100 बुकिंग आप आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है वो आप पढ़ने के आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप किसी भी टाइम एड ऑन जो ऑपरेटर है उसको ऐड कर सकते हैं, डीएक्टिव कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऑपरेटर ऐड करके भी दिखाऊंगा। आइए दोस्तों दिखाते हैं आप लोगों को। ऑपरेटर आईडी ऐड करने के लिए यहाँ पर देख रहे हो ऐड ऑपरेटर बोल के एक ऑप्शन, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर डिटेल फिल करना होगा ऑपरेटर ऐड करने के लिए। यहाँ यहाँ पर ऑपरेटर का जो आधार आईडी है, आधार नंबर डालना है जिनके नाम से आप ऑपरेटर आईडी बनाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑपरेटर का फुल नेम डालना है। डालने डालने के बाद नीचे आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ डालना है। ओके, डेट ऑफ बर्थ डालना है। यहाँ पर और एक बात है, जो प्राइमरी आईडी है उस आईडी का आ, सब डॉक्यूमेंट्स एंड बायोमेट्रिक सब कुछ अपडेट होना चाहिए। इसके लिए CSC रजिस्ट्रेशन जो पोर्टल है उस पोर्टल में जाकर अपलोड करना होगा। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आप लोगों को जेंडर सिलेक्ट करना है और दो चीज़ की ज़रूरत है, एक वैलिड ईमेल आईडी और एक आप लोगों को मोबाइल नंबर चाहिए। ईमेल आईडी पर आप लोगों को ओटीपी जाएगा, ओटीपी सबमिट करना है यहाँ पर, और मोबाइल नंबर जो आप डालेंगे यहाँ पे उसमें भी ओटीपी जाएगा, ओटीपी को आपको सबमिट करना होगा। ये ईमेल आईडी डाल दी है मैंने, इस पर ओटीपी जो आया है वो सबमिट करते हैं। आइए ओटीपी सबमिट करते हैं।
दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिन्होंने हम मेरा वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, उनसे रिक्वेस्ट है भाई एक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि अपना जो भाई है इसका थोड़ा सा हेल्प हो जाए। ओके, तो आइए ओटीपी सबमिट करते हैं। ओटीपी मेरे ईमेल आईडी पर आ गया है। आइए ओटीपी को अभी सबमिट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो ईमेल आईडी आप दे रहे हैं वो ईमेल आईडी वैलिड होना चाहिए। आइए ओटीपी को यहाँ पर पुट करते हैं। उसके बाद आप लोगों को वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। और ये वैलिडेट कर ओटीपी वेरीफाइड हो गया है। अब आप लोगों को क्या करना है, अपना जो मोबाइल नंबर है जिसके नाम पे आप ऑपरेटर ऐड करना चाहते हो उसके मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है। डालने के बाद मोबाइल नंबर पर सेंड ओटीपी कर देना है। ओके, सेंड ओटीपी करते ही मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी को यहाँ पर सबमिट करना है। आइए ओटीपी सबमिट करते हैं और ये मोबाइल नंबर देख के ओटीपी सबमिट करते हैं। दोस्तों मोबाइल नंबर भी वैलिड होना चाहिए, नहीं तो ओटीपी नहीं जाएगा। अगर और एक बात है, ऑपरेटर आईडी जो क्रिएट होगा वो ओपन करने के बाद आ, उनका वॉलेट पिन जनरेट करना होगा। इसके लिए मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाना ज़रूरी है। ओके, और रिचार्ज भी होना चाहिए। तो ओटीपी सबमिट कर दी है, उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर दिया, ठीक है। देख सकते हो ऑपरेटर आईडी क्रिएट हो गया है। यहाँ पर सक्सेसफुली क्रिएटेड कॉन्ग्रेचुलेसन्स बोल के लिखा हुआ है। यहाँ पर जिनके नाम पे ऑपरेटर आईडी ऐड हुआ है उनका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ लिखा हुआ है। और बगल में देख सकते हो आईडी भी है। यहाँ पर थोड़ा सा टर्म एंड कंडीशन है, वो आप पढ़ लेना। ओके, आईडी क्रिएट होने के बाद आप लोगों को आ, देख सकते हो समरी ऑप्शन पर चले जाना है। वॉलेट ऑप्शन पर क्लिक करके समरी ऑप्शन पर आप अगर जाएंगे तो नीचे आपका जितनी भी ऑपरेटर ऐड है सबका आईडी यहाँ पर शो करेगा। देख सकते हो ये आईडी पर जो प्राइमरी आईडी है इसके साथ फोर ऑपरेटर ऐड है, थ्री था, मैंने अभी एक ऐड किया है। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसमें रिचार्ज कैसे करते हैं। दोस्तों जो ऑपरेटर आईडी है उनका वो खुद रिचार्ज नहीं कर पाएंगे, जो प्राइमरी आईडी वहाँ पर रिचार्ज करना होगा और उस आईडी से ट्रांसफ़र करना होगा। कैसे ट्रांसफ़र करना है, यहाँ पर देख सकते हो वॉलेट पे जाके बैलेंस ट्रांसफ़र बोल के एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और कौन से आईडी पे आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, जो मैंने अभी क्रिएट किया है उसमें भी दिखाऊंगा। और आइए एक आईडी पर ट्रांसफ़र करके दिखाते हैं। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, अमाउंट डालना है। ये अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा होना चाहिए। ओके, देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेटर देन हंड्रेड रुपीज़, तो एक सौ छः रुपया है। अभी एक सौ छः रुपये ही ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो वॉलेट पिन है वो डालना है। डालने के बाद यहाँ पर नीचे देख सकते कुछ रिमार्क्स आप लोगों को डालना है। आइए रिमार्क्स मैंने डाल दी, ट्रांसफ़र लिख के छोड़ दी है। उसके बाद सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। ओके, सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करते ही देख सकते हो ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो गया। आप वॉलेट ऑप्शन पर जाकर हमारे ऑप्शन पर फिर से क्लिक करते हैं। ये बैलेंस गया क्या और नहीं गया देख सकते देख सकते हो प्राइमरी जो आईडी है इसमें बैलेंस ज़ीरो हो गया है और एक सौ छः रुपये एलोकेटेड हो गया है। ये कौन सा आईडी पे एलोकेटेड हुआ है आइए देख सकते हो। ये जो लास्ट वाला आईडी है इसमें मैंने भेजा है, यहाँ पर देख सकते हो ये बैलेंस ऐड हो गया है। इस तरह रिचार्ज भी आप कर पाएंगे। और आइए बाद में आप लोगों को मैं अभी दिखाता हूँ ऑपरेटर आईडी लॉगिन करके। ओके, जो प्राइमरी आईडी है उनको लॉग आउट कर देना है। उसके बाद फिर से लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है आप लोगों को। आइए लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो ऑपरेटर आईडी आपने बनाया उसका जो आईडी है वो आईडी डालना है। और दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड आपको कैसे मिलेगा, जो अपना ईमेल आईडी दिया था उस ईमेल आईडी पर एक टेम्पोररी पासवर्ड भेज दिया गया था, उस पासवर्ड को यहीं पर इस्तेमाल करना है। बाद में आप लोग पासवर्ड रीसेट भी कर सकते हैं। तो वो पासवर्ड मैंने डाल दी है। डालने के बाद यहाँ पर कैप्चा कोड दे दिया। आइए कैप्चर कोड दे देते हैं। उसके बाद नीचे साइन इन ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओके, साइन इन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो ऑपरेटर आईडी है वो ओपन हो जाएगा। इस आईडी से मैं मैं एक गैस बुकिंग करके भी दिखाऊंगा, आप लोग देखते रहिए वीडियो को। ओके, आ, तो देख सकते हो यहाँ पर ओपन हो रहा है। मेरा इंटरनेट अभी थोड़ा सा स्लो चल रहा है क्योंकि ये गांव का एरिया है, इसलिए इंटरनेट का थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। आ, तो आप वेट कीजिए, मैं पेज को थोड़ा सा रिफ्रेश करता हूँ। ओके, तो आ, देख सकते हो आईडी ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर आ, देख सकते हो जो ऑपरेटर आईडी मैंने ऐड किया था वो ओपन कर ली है। और यहाँ पर माय प्रोफाइल ऑप्शन पर चले जाते हैं क्योंकि अभी जो ट्रांजैक्शन पासवर्ड यानी कि वॉलेट पिन और नॉर्मल जो पासवर्ड है वो पासवर्ड रीसेट कर पाए। ठीक है, अभी पासवर्ड चेंज पासवर्ड कर रहा हूँ। जो पासवर्ड मेल आईडी पर गया था वो पासवर्ड यहाँ पर डाल रहा हूँ। डालने के बाद दोस्तों आप लोगों को न्यू पासवर्ड यहाँ पर अपने हिसाब से चूज़ करना है। आइए एक पासवर्ड मैं डालता हूँ। ध्यान रखिए दोस्तों पासवर्ड एट कैरेक्टर होना चाहिए, इसमें लोअर एंड स्मॉल और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। ओके, नंबर भी होना चाहिए। तो दोस्तों अपडेट कर दी है, आ, ये पासवर्ड चेंज हो गया। अब वॉलेट पिन चेंज करते हैं। वॉलेट पिन चेंज करने के लिए मैंने पहले ही आप लोगों को बोला था कि रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है उसमें एक ओटीपी जाएगा, क्योंकि वॉलेट पिन जनरली नहीं मिलता है, इसलिए नो ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थ्री प्रोसेस है, CSC ऐप्स और source code in CSC app, OTP on CSC app, ये बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप लोगों को मोबाइल ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है, उसके बाद ओटीपी जनरेट करना है। करने के बाद मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा, ओटीपी को आपको यहाँ पर सबमिट करना है। आइए ओटीपी सबमिट करते हैं। ओटीपी सबमिट करने के बाद आप अपने हिसाब से वॉलेट पिन जनरेट कर सकते हैं। और ये वॉलेट पिन किसी भी ट्रांजैक्शन के टाइम लगता है। वॉलेट पिन के बिना आप किसी भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, कोई भी ट्रांजैक्शन। ओके, तो मैंने ओटीपी डाल दी है। डालने के बाद आइए अपना हिसाब से एक वॉलेट पिन जनरेट करते हैं। वॉलेट पिन जनरेट कर दी है, उसके बाद सबमिट ऑप्शन पर क्लिक किया। ओके, तो वॉलेट पिन भी हमारा जनरेट हो गया है। अब बुकिंग करने का आ, बारी है। ओके, तो डैशबोर्ड ऑप्शन पर चला गया। यहाँ पर सर्च आइकन दिख रहे हो, सर्च आइकन पर जाकर जी ए एस गैस लिख कर सर्च करना है। ओके, सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फोर ऑप्शन दिख रहा है। सेकंड वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को जो मिनिस्ट्री का जो वेबसाइट है एमओपी का, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम, जहाँ जिसके हिसाब थ्रू gas booking होगा वो पोर्टल ओपन हो जाएगा। ठीक है, और आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन है, या वॉलेट लेजर भी आप देख सकते हो। मैंने पहले भी बोला था कि इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है। देख सकते हो साइट ओपन हो गया है। यहाँ पर डिजिटल सेवा कनेक्ट बोल के ऑप्शन ऑप्शन है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओके, इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को gas booking के जो साइट है वहाँ पर लेकर चला जाएगा। आप यहाँ पे Indian oil, HPC, BPC हर कंपनी का gas booking कर सकते हैं। ओके, आइए मैं एक gas booking करके आप लोगों को दिखाता हूँ। पहली बार जब आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर CSC id दिखेगा और, और do you authorise MOP yes option पर क्लिक कर देना है। येस ऑप्शन पर क्लिक करते ही ये वन टाइम है, एक बार आप अगर येस कर देंगे तो बार बार नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट आप लोग बुकिंग के साइट में भी जा सकते हैं थ्रू लिंक। देख सकते हो यहाँ पर CSC id भी दिख रहा है, ईमेल आईडी और स्टेटस एक्टिव है, है। तो आप लोग प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर एलपीजी रिफिल रिक्वेस्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है बुक करने के लिए। दोस्तों इसमें एचपी जो कंपनी है एचपीसीएल, इसका जो न्यू कनेक्शन है, न्यू कनेक्शन का प्रोसेस भी आप कर पाएंगे। आ, वो एक्टिव हो गया है, लेकिन इंडियन और बीपीसी का अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। तो मैंने रिफिल रिक्वेस्ट सिलेक्ट कर दी है, उसके बाद इंडियन ऑयल सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाएगा। आप एलपीजी आईडी के थ्रू कर सकते हैं, कंज्यूमर नंबर वाइज कर सकते हैं और मोबाइल नंबर वाइज भी कर सकते हैं। कंज्यूमर आईडी आप अगर देंगे तो आपका और कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर कंज्यूमर नंबर से आप करना चाहेंगे तो आपको कंज्यूमर नंबर डालना है और एलपीजी आईडी का लास्ट फोर डिजिट डालना है और डिस्ट्रीब्यूटर कोड भी डालना है। तो आप लोगों को एलपीजी आईडी सिंपल सा स्टेप है, ये एलपीजी आईडी सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद एक एलपीजी आईडी यहाँ पर डाल देना है। ठीक है, डालने के बाद दोस्तों आप लोगों को सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आइए सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका जो कंज्यूमर का डिटेल्स, फुल डिटेल्स यहाँ पर दिखेगा। ओके, तो आप पहले आप लोगों को इक्विपमेंट सिलेक्ट कर लेना है। 14.2 के जी सिलेंडर मैंने सिलेक्ट कर ली है। सिलेक्ट प्रोडक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हो कंज्यूमर का कंज्यूमर आईडी, कंज्यूमर नंबर सब कुछ दिख रहा है, एड्रेस भी, कंज्यूमर का नाम। मेक पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पर पासवर्ड पूछा जाएगा। जो पासवर्ड CSC लॉगिन का पासवर्ड है वही पासवर्ड यहाँ पर डालना है। डालने के बाद वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को वॉलेट फिल डालना है। जो मैंने 6 डिजिट का पिन सेटअप किया था वो डाल दिया। डालने के बाद पे ऑप्शन पर क्लिक किया, देख सकते हो पेमेंट सक्सेस हो गया है। यहाँ पेमेंट होने के बाद आप लोगों को पेमेंट का रिसिप्ट भी यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, देख सकते हो ये refill request has been successfully booked. इस तरह आप एक प्राइमरी आईडी के मदद से आसानी से 100 बुकिंग कर पाएंगे 4 ऑपरेटर आईडी एंड एक प्राइमरी आईडी के थ्रू। ठीक है, वीडियो को पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है, इस वीडियो के थ्रू मैं बोलना चाहूँगा कि सब्सक्राइब तो कर लीजिए, एक सब्सक्राइब करने से आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्तों वीडियो को आज यहीं पर ख़त्म करता हूँ। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।